दोस्तों, आज हम आपको एक हिंदू लड़की की कहानी सुनाएंगे, क्योंकि ये कहानी बहुत ही अजीबोगरीब है। वो हिंदू लड़की जब उसके पति को पता चला कि उसकी पत्नी मुसलमान है तो उसके पति ने उसके साथ क्या किया, जब आप ये कहानी सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि ये कहानी उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गाँव की है। वही उत्तर प्रदेश जहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। यहाँ एक मुस्लिम और गैर मुस्लिम का घर आस पास में था। गैर मुस्लिम के घर में एक चार या पाँच साल की छोटी सी बच्ची थी। वो अक्सर पास में अपने सहेली के वहाँ जाती थी, जिसकी उम्र भी उसके आसपास थी और वो मुसलमान थी। उसकी माँ अपने बच्चों को घर में कुरान पढ़ना सिखाती थी, इसीलिए वो गैर मुस्लिम लड़की पहले तो अपने सहेली के साथ खेलती थी। कुछ देर बाद जब ये खेल लेती थी तब लड़की की माँ अपने बच्ची को अपने पास बुलाती थी और उसे कुरान पढ़ना सिखाती थी। उसी के साथ उसकी सहेली भी उसके पास आ जाती थी। उस दरमियान वो कुरान को देखा करती थी। धीरे धीरे उसका भी दिल पढ़ने को करने लगा। एक दिन उसने अपनी सहेली की माँ से कहा कि आंटी, मुझे भी कुरान शरीफ पढ़ना सीखना है। जिसके बाद सहेली की माँ ने उसे भी पढ़ाना शुरू कर दिया। हिंदू लड़की ने धीरे धीरे कायदा पढ़ना शुरू कर दिया। फिर बाकायदा उसने अपने सहेली के साथ मिलकर कुरान शरीफ भी खत्म कर दी। उस बच्ची ने अपने माँ बाप को इस बारे में कुछ भी नहीं बताया। उसके कई साल बाद वो बच्ची जवान हो गई। उसकी माँ ने अपनी बच्ची की शादी एक हिंदू लड़के से तय कर दी। वो लड़का बहुत ही कट्टर था और मुसलमानों से नफरत करता था। इसकी वजह ये थी कि उसे मुसलमानों के बारे में कई सारी गलत जानकारी दी गई थी। एक दिन वो हिंदू लड़की अपनी सहेली के माँ के पास आई। उसने उनसे कहा कि मैंने आपसे पूरा कुरान शरीफ पढ़ना तो सीख लिया और दिल ही दिल में मैंने कलमा भी पढ़ लिया, मगर मैं इसके बारे में अपने घर वालों को बता नहीं सकती। अगर मैंने अपने घर वालों को इस बारे में बता दिया तो घर में कलिस और लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएंगे और मुझे घर से बाहर निकाल दिया जाएगा। मेरी शादी भी एक ऐसे इंसान से होने वाली है जो मुसलमानों से नफरत करते हैं। ये सुनकर उसके सहेली की माँ ने कहा, तुम अल्लाह पर भरोसा रखो, अल्लाह तुम्हारे ईमान को जाया नहीं होने देगा। उसके बाद सहेली की माँ ने उसके लिए एक शादी का तोहफा तैयार किया। उसने तोहफे के तौर पर कुरान शरीफ देने का इरादा किया। फिर उस लड़की के घर पर जाकर उसकी माँ से कहा कि ये तोहफा आप अपने घर में मत खोलिएगा, क्योंकि हमने इसकी पैकिंग बहुत खूबसूरत तरीके से की है। हम चाहते हैं कि हमारे ये तोहफा लड़की के ससुराल में जाकर खुले। हिंदू लड़की की माँ ने इस बात को मान लिया। उसके बाद उस लड़की की शादी भी हो गई। वो लड़की अपने ससुराल पहुंच गई और उसके साथ साथ कुरान शरीफ भी उसके घर पहुंच गया। उसका पति जब भी काम करने के लिए ऑफिस जाता था तो उसकी पत्नी बैठकर कुरान शरीफ पढ़ा करती थी। दोस्तों, इस तरह से कई साल गुजर गए, यहाँ तक कि वो लड़की प्रेग्नेंट हो गई। अब ये लड़की सोचने लगी कि मैंने तो इस बात को छिपाया है कि मैं मुसलमान हूँ। जब मेरे पति घर पर नहीं होते तो मैं कुरान पाक पढ़ लेती हूँ, मगर मैं अपने इस बच्चे का क्या करूँ, मेरे बच्चे के ईमान का क्या होगा। यही सोचकर वो लगातार दुआ मांगती थी। उसे ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो अपने पति के सामने इस बात को कैसे बताए कि अब वो हिंदू नहीं रही बल्कि मुसलमान हो चुकी है। कुछ दिन के बाद उसका पति बीमार हो गया, जिसके बाद वो हॉस्पिटल में अपना टेस्ट कराने के लिए पहुंच गया। जब डॉक्टर ने उसके टेस्ट किए तो टेस्ट रिजल्ट को सुनकर वो लड़का चौंक गया, क्योंकि डॉक्टरों ने उसे बताया कि उसे कैंसर हो गया है और उसके बचने की उम्मीद बिल्कुल खत्म हो चुकी है। लड़की का पति रोते हुए अपने घर आया और अपनी पत्नी को देखकर रोने लगा। उसने बहुत मुश्किल से अपनी पत्नी को बताया कि उसे कैंसर हो गया है मेरी जिंदगी केवल एक महीने की और बाकी है। इस बात को सुनकर उसकी बीवी भी रोने लगी और अपने पति को तसल्ली देते हुए बोली कि आप परेशान ना हो, मेरे पास में इसकी एक दवा है, मेरी पूरी आस्था है कि आप इससे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, मगर आप मुझसे वादा करिए कि मैं जो कुछ भी करूं आप इस बारे में मुझसे कोई सवाल नहीं करेंगे। इस बात को सुनकर उसके पति ने कहा कि मैं वादा करता हूं कि अगर मैं ठीक हो गया तो तुम जैसा कहोगी मैं वैसा ही करूंगा, तुम्हारी हर एक बात मान लूंगा। उसके बाद उस लड़की ने कुरान शरीफ में सूरह फातिहा पढ़कर अपने पति के ऊपर दम करना शुरू कर दिया, क्योंकि उसने अपने सहेली की माँ को देखा था कि जब भी उसके घर में कोई बीमार पड़ता था तो वो सूरह फातिहा पढ़कर उस पर दम करती थी। ये देखकर उसके पति ने उससे पूछा कि ये तुम क्या कर रही हो? तो इस पर उसकी पत्नी कहती है कि मैं आपका इलाज कर रही हूँ, आपने मुझसे कहा था कि आप इस बारे में मुझसे कुछ नहीं पूछेंगे। उसके बाद में उसके पति ने सवाल करना बंद कर दिया। एक महीने तक लगातार वो लड़की अपने पति के ऊपर सूरह फातिहा का दम करती रही, वो भी पूरे यकीन और पूरे ईमान के साथ। एक महीने के बाद उसके पति का दोबारा टेस्ट हुआ तो उसके रिजल्ट को देखकर डॉक्टर भी हैरान रह गए, क्योंकि उस रिजल्ट में आया कि उसे कैंसर का नामो निशान भी नहीं है, यानी कि उसके अंदर कैंसर के कोई भी लक्षण मौजूद नहीं थे। अल्लाह ने भी उसके पति को पूरी तरीके से सेहतमंद कर दिया। जब वो ठीक हो गया तो वो बहुत खुश हुआ। तो उसने अपने पत्नी से पूछा कि ये सब कैसे हुआ, आखिर तुम क्या पढ़ा करती थी? तो उसने कहा कि आपने मुझसे वादा किया था कि आप मेरी हर बात मानोगे। तो इस पर उसके पति ने कहा कि बताओ तुम क्या चाहती हो। जिसके बाद पत्नी ने अपनी सारी बातें बेहिचक अपने पति से शेयर कर दी कि किस तरह से उसने इस्लाम कबूल कर लिया है और वो कुरान शरीफ पढ़कर इन पर दम करती थी। उसने अपने पति से कहा कि अब तुम भी कलमा पढ़ लो और मुसलमान हो जाओ। शौहर उसकी बात को मना नहीं कर सकता था, क्योंकि उसने अपनी आंखों से देखा था कि कुरान शरीफ में कितनी ताकत है, इसलिए उसने भी इस्लाम कबूल कर लिया। जब लड़के ने इस बारे में अपने पूरे फैमिली को बताया तो उसकी पूरी फैमिली भी मुसलमान हो गई।